जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का शिक्षक परिवार GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। उम्मीद है आप और आपका परिवार बेहतरीन और उम्दा होगा। दोस्तों, आज के है वीडियो, आज के पूरे दिन का एनालिसिस देखेंगे कि आज आयोग ने कितने भारी भारी से क्वेश्चन पूछे हैं, जिससे आने वाले एग्जाम के लिए बैठने वाले स्टूडेंट के लिए पेपर आसान हो जाएगा। रट डालिएगा कि कौन सा चैप्टर आया है, उसको देख लीजिएगा। उससे पहले हम एक क्वेश्चन लेते हैं कि विश्व जल दिवस मनाया जाता है। ये क्वेश्चन मैं बीच-बीच में इस वीडियो में लेता रहूंगा पांच मिनट के अंदर और आपको जवाब देने हैं। अब चलते हैं इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं कि भाई आज क्या पूछा गया है। तो स्वच्छता मिशन से दो दिन से लगातार, यानी पहले दिन यानी पांच तारीख की अगर मैं बात करूं, जब से स्टार्ट हुआ एग्जाम उस दिन भी ये पूछा गया। दो हज़ार चौदह को, दो अक्टूबर दो हज़ार चौदह को ये शुरुआत की गई थी, ठीक है ना। ऐसा कौन सा पक्षी है जो कांटेदार झाड़ियों में घोंसला बनाता है या बनाती है? तो दोस्तों इस तरीके से इस इस लैंग्वेज में एक क्वेश्चन पूछा गया। तो सभी तरीके के, जैसे कलचिड़ी चिड़िया है, कौवा कहाँ पर बनाता है, कोयल बनाती या नहीं बनाती है ना, कोयल नहीं बनाती, कौवा बनाता, तो हम ये कह सकते हैं जितने भी प्रकार के घोंसला हैं वो देख लेना है आपको। सी टेट में पढ़ाया है, अगर आपको देखना है तो सी टेट पक्षी के घोंसला ऐसे डालोगे वो वाली वीडियो खुल जाएगी। रेगुर मिट्टी को किस नाम से जानते हैं? तो दोस्तों काली मिट्टी। अगर मैं पूछ दूं दोमट मिट्टी को तो भैया सिंपल सी बात, जलोढ़ मिट्टी, एलुवियल सॉइल। अगर चरनोजम मिट्टी पूछता तो भी रेगुर मिट्टी, लावा मिट्टी तो भी काली मिट्टी। सैटेलाइट मैन, मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? तो इससे भी क्वेश्चन पूछा गया है। आ, मुझे लगता है कि वहां पर क्या होगा, अब्दुल कलाम अगर आंसर होगा तो भैया बिल्कुल सिंपल सी बात है। अच्छा पूरे दिन के हैं, ये आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का जवाब आपने मार लिया होगा। बारह बाईस मार्च को जो है विश्व जल दिवस मनाया जाता है, जबकि पृथ्वी दिवस अगर क्वेश्चन में पूछता है तो पृथ्वी दिवस मनाया जाता है बाईस अप्रैल को। चलिए यहां पर देखिए पांच छह सात आठ पूरे हम चालीस से पचास देखेंगे। उससे पहले क्वेश्चन करा, कराते हैं आपको, और ये क्वेश्चन पढ़ लो, जवाब दिमाग में बैठा लो, फिर हम एनालिसिस देखते हैं। उम्मीद है क्वेश्चन पढ़ लिया होगा। चलिए आज का एनालिसिस देखते हैं पांचवें नंबर की। रेलगाड़ी से क्वेश्चन पूछा गया कि रेलगाड़ी की शुरुआत कब हुई थी, तो ये क्वेश्चन पूछा गया है। महिला पर चेहरे आ, महिला पर चेहरे पर कौन सी मिट्टी का उपयोग करती है, यानी महिला यहाँ पर थोड़ी सी लैंग्वेज गलत हो गई है, यानी जो हमारी गृहिणियां हैं वो चेहरे के लिए कौन सी मिट्टी उपयोग करती हैं, ये पूछा गया, यानी फेस के लिए ये क्वेश्चन आया था इस तरीके का। दर्जन चिड़िया किस प्रकार का घोंसला बनाती है बताइए। घोंसला से दो क्वेश्चन पूछ लिए गए, मतलब दो क्वेश्चन का मतलब है शिफ्ट में पूछे गए हैं, तो कौन सी शिफ्ट में आप थे, अब पूछा गया है नहीं पूछा गया है, आपकी शिफ्ट में हो सकता है। आरटीआई का फुल फॉर्म पूछ लिया गया, बहुत आसान था। तो इस क्वेश्चन का जवाब कितने बच्चों ने चिल्का झील लगाया, तो बिल्कुल सही बात है, चिल्का झील जो है ओडिशा में है। ओडिशा पार्ट ऑफ भुवनेश्वर की बात करेगा, भुवनेश्वर पार्ट ऑफ ओडिशा की बात करेगा, फिलहाल ऑप्शन ए जाएगा। पॉइंट नंबर नाइन टू यहां पर थर्टीन देखेंगे, उससे पहले एक क्वेश्चन फिर आपको हम दिखाएंगे, क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन का टेस्ट बीच में हम डाल देते हैं, इसलिए अगर आप पहली बार चैनल पर हैं तो ईमानदारी से सिलेक्शन के लिए ईमानदारी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हर बहन हर भाई को भरोसा दिलाना चाहता हूं कि इस बार सिलेक्शन आपके घर में होगा, ठीक है, क्योंकि इस तरीके से आपको शिक्षक और शिक्षिका बनाया जाता है। GURUJI WORLD EXAM STUDY परिवार केवल शिक्षक और शिक्षिका ही बनाता है, मिलियंस बच्चे यहाँ पर पढ़ते हैं, भरोसा है एक वैकेंसी पर फोकस। अंतरिक्ष विज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं तो अंतरिक्ष विज्ञान से पाँच से सात प्रश्न पूछे जा रहे हैं। मैंने पूरी अंतरिक्ष विज्ञान की क्वेश्चंस की वीडियो कराई है, लाखों ने देखी है। ओजोन परत से संबंधित क्वेश्चन आए तो ओजोन का मतलब ओ थ्री है, कहाँ पर समताप मंडल में है, ओजोन मॉन्ट्रियल कार प्रोटोकॉल, इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है ना। हो सकता है वहाँ से पूछा गया। खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहा जाता है, ये भी पूछा गया। समाज सेवा की भावना किस अवस्था में विकसित होती है, तो दोस्तों इस तरीके का जब बच्चा बड़ा होगा तभी तो हो सकता है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि जो बाल्यावस्था के ऊपर किशोरावस्था का जो एज आता है, शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया तो ये तो ऑप्शन देखकर ही पता चलेगा। चलिए अब बारी है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। रेगिस्तानी ओक नाम का एक पेड़ है जो पाया जाता है अबू धाबी में, ऑस्ट्रेलिया में, राजस्थान के रेगिस्तानों में, संयुक्त अरब अमीरात, यानी यहाँ ऑप्शन डी होगा क्या। अब देखिएगा रेगिस्तानी ओक जो है ऑस्ट्रेलिया का प्रमुख पेड़ है, ऑप्शन बी जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के बहुत से ऐसे इलाके हैं जहाँ पर आप देखते हो पश्चिमी इलाका जो है वो एक रेगिस्तानी इलाका है, रेतीला इलाका है, और ये रेगिस्तानी ओक पेड़ जो है वहाँ के लोगों के लिए बड़ा कारगर साबित होता है पानी के लिए। आपदा प्रबंधन से संबंधित एक क्वेश्चन आया था दोस्तों, वो देख लेना है। वायुमंडल से क्वेश्चन आया है तो वायुमंडल की पाँचों परत के बारे में देख लेना है। क्षोभ मंडल में क्या होता है, समताप मंडल में क्या होता है, मध्य मंडल में क्या होता है, है ना। इस तरीके से ट्रोपोस्फियर हुआ, स्ट्रेटोस्फियर हुआ, मेसोस्फीयर हुआ, एक्सोस्फीयर हुआ, तो सारी चीजें आपको देख लेनी है। कृषि से संबंधित प्रश्न आया है, आवास से संबंधित प्रश्न आया है, चट्टान से क्वेश्चन आया है तो आग्नेय शैल देख लेना है उसमें, ठीक है ना। और यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस हैं वहाँ पर आपको देख लेना है। मध्य प्रदेश में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन लेते हैं कि पौधे के विभिन्न भागों के शिक्षण हेतु आवश्यक क्या है। अब ये पैडागोजी वाला कॉन्सेप्ट है, आपको बताना है कि अगर पौधे के विभिन्न भागों में शिक्षण कराना है, एक अध्यापक या अध्यापिका कल को आप बन के जाते हो या जाती हैं स्कूल में, और आपको बताना है कि ये पौधा बेटा इस तरीके से, अगर नीम का पेड़ के बारे में आपको बताना है, अगर आप नीम के पत्तों के बारे में बता रहे हैं, नीम की टहनियों के बारे में बता रहे हैं, या पीपल का वृक्ष है उसके विभिन्न भागों का आप जो है वहाँ पर क्लेरिफाई कर रहे हैं या कर रही हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा। सबसे बढ़िया ऑप्शन कौन सा होगा, पाठ्य पुस्तक, श्यामपट, पौधे का अवलोकन या पौधों का चित्र। देखिए सबसे बढ़िया शिक्षण हेतु आवश्यक है पौधे का अवलोकन, इसलिए सबसे बढ़िया आंसर हमारा पैडागोजिकल कॉन्सेप्ट माँगता है। आंसर हमारा बेटा सी ऑप्शन चला जाएगा। अगला है 20, 21, 22, आगमन और निगमन विधि से क्वेश्चन आ रहे हैं, इनके दोनों को जनक का आपको या, याद कर लेना है। आगमन विधि कहाँ से कहाँ तक चलती है, निगमन विधि कहाँ से कहाँ तक चलती है, अमूर्त मूर्त कौन सी है, मूर्त अमूर्त कौन सी है, ये सब कराया है, ये आपको देख लेना है। साथ ही साथ आपको बता दूँ कि एग्जाम्पल टू उदाहरण कौन सा है, उदाहरण टू एग्जाम्पल कौन सा है, ये भी आपको देख लेना है। पूरी तरीके से वैज्ञानिक विधि आगमन मानी जाती है, ये भी आपको देख लेना है, है ना। तो बहुत अच्छी तरीके से इसको देखना। व्यक्तित्व यानी पर्सनालिटी से क्वेश्चन पूछा गया है। सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता को क्या कहते हैं, तो विस्मृति कहते हैं। विस्मृति का मतलब होता है विफलता, जो आप याद ना कर पाओ। ये क्वेश्चन आपका मनोविज्ञान में पूछा गया है।
एक क्वेश्चन पेडागोजी का लेते हैं, बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है सीडीपी का। लड़के लड़कियों की अपेक्षा अधिक बुद्धिमान होते हैं, क्या ऐसा सही है? बताइए। लड़के लड़कियों की अपेक्षा अधिक बुद्धिमान होते हैं। कल को मैथ वाली पेडागोजी में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि लड़के लड़कियों की अपेक्षा मैथ में स्ट्रांग होते हैं या लड़कियाँ मैथ में कमजोर होती हैं लड़कों की अपेक्षा। यह कथन सही है, गलत है, बुद्धि के विभिन्न पक्षों के लिए सही है, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है। तो दोस्तों याद रखिएगा कि कभी भी लिंग का प्रभाव बुद्धि पर नहीं पड़ता है। लड़के लड़कियाँ कभी भी आपको ऐसे ऑप्शंस में नहीं यहाँ पर मारना है जो एक तरफ की बात करें, एक तरफा नहीं मारना है, हमेशा दोनों इक्वल हैं। लैंगिक पूर्वाग्रह को इस तरीके का स्टेटमेंट लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, मतलब यहाँ पर झोल है, समाज के नजरिए से झोल पाया जा रहा है इस क्वेश्चन में। क्यों? क्योंकि लड़कों को बुद्धिमान बताया जा रहा है लड़कियों की अपेक्षा, जबकि समाज के रूल्स ये नहीं कहते। समाज के रूल ये कहते हैं कि दोनों समान हैं, लड़कियों और लड़कों को समान वरीयता देनी चाहिए। तो इसलिए यह लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, ऐसा नहीं होना चाहिए समाज में। अब देखिए आज क्वेश्चंस क्या पूछे गए, सीखी हुई बात को स्मरण करने। अभी मैंने बताया कि भाई बुद्धि से संबंधित प्रश्न आए, जितनी भी बुद्धि के जनक हैं, एक बुद्धि का जनक कौन है, विनय है, द्वि बुद्धि का जनक कौन है, द्वि तत्व का कौन है, स्पीयरमैन है, त्रितत्व का स्पीयरमैन है, बहुकारक का थॉर्नडाइक है। इस तरीके सारे आपको रट डालने हैं। अधिगम से संबंधित प्रश्न, भैया सिंपल सी बात है कि सीखने का एक आ, बेहतरीन तरीका या चेंजमेंट जो होता है, ठीक है ना, स्थायी परिवर्तन होता है, वो क्या है, अधिगम है। अधिगम की चार प्रमुख परिभाषाएँ हैं, जैसे व्यवहार के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन किसने कहा है, गिलफोर्ड ने कहा है। ये किसने कहा है, ये भी अधिगम है, तो गिलफोर्ड ने कहा है, ये वाला आपको याद रख लेना है। इस तरीके से आपको एक क्रो एंड क्रो की परिभाषा याद कर लेनी है, एक स्किनर, भाई उत्तरोत्तर प्रक्रिया ही अधिगम है, स्किनर ने कहा, इस तरीके से आपको याद कर लेना है। एक क्वेश्चन कराता हूं, निम्नलिखित में कौन सा भारत में काफी उत्पादन राज्यों का सही अवरोही क्रम है? काफी उत्पादक राज्यों का सही अवरोही क्रम कौन सा है? तो आपको मैं बता दूं कि भारत का अगर हम मैप देखेंगे ना, तो भारत का अगर मैप देखेंगे तो ये दक्षिण का जो इलाका है ना, ये दक्षिण का इलाका, ये काफी के लिए काफी जो है उत्पादित क्षेत्र है। अब इसमें अगर मैं पूछूं आपसे कौन सा, तो जो कर्नाटक वाला क्षेत्र है ना, कर्नाटक का क्षेत्र, कर्नाटक का क्षेत्र सबसे नंबर वन पर है। अब कर्नाटक ऑप्शन में है तीन में, अब भाई एक तो कट गया। अब याद रखना है कर्नाटक के बगल में लगता हुआ है केरल और तमिलनाडु भी है, तो इसलिए कौन सा हम मारे, हमेशा आपको मैं बता दूँ कि कर्नाटक के बाद आपको केरल मारना है, फिर तमिलनाडु मारना है। अब ऑप्शन आप देख लीजिएगा कौन सा सही होगा। कर्नाटक नंबर वन पर काफी, नंबर टू पर केरल, नंबर थ्री तमिलनाडु। तो यहाँ पर जो ऑप्शन जाएगा किसके साथ बेटा, दो के साथ चला जाएगा। बहुत बढ़िया। वीडियो अगर पसंद आ रही है तो चैनल को लाइक जरूर कर ले, यानी वीडियो को लाइक कर ले। और अभी तक कुछ बहनों ने, कुछ भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा, मुझे पता है आप ब्रिलियंट हो, मुझे ये भी पता है आपका सिलेक्शन होगा, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि आप जल्दी से जल्दी सिलेक्शन लें, देर कतई ना करें। इसलिए सिलेक्शन तक हमारे साथ एक छोटा सा टाइम व्यतीत कीजिएगा, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जैसे ही सिलेक्शन हो चैनल को आउट कर दें।
ऐसा कोई नहीं कहेगा, क्योंकि आप हमारा परिवार हैं दोस्तों। हम, हमारा उद्देश्य ही आपका सिलेक्शन है, not subscription, ठीक है ना। सिद्धांत से संबंधित प्रश्न आए, सारे सिद्धांत पावलोव, स्किनर, थॉर्नडाइक और पियाजे, कोहलबर्ग, पाँच सिद्धांत जरूर देख लेना है। पियाजे से संबंधित प्रश्न आया, स्किनर से संबंधित प्रश्न आया, एनसीएफ 2005 से संबंधित कल ही क्वेश्चन कराए हैं, वो भी देख लीजिएगा। एक क्वेश्चन कराता हूं, निम्नलिखित में किस एक से शिशु के अधिगम को सहायता नहीं मिलती है? कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें शिशु को सहायता नहीं मिलेगी? बताइए, जवाब दीजिएगा। दोस्तों मैं बता दूं, इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो किसके साथ चला जाएगा बेटा? वो चला जाएगा आपका स्कूल का बस्ता। स्कूल का बस्ता एक आपका कोई भी सहायता एक अधिगम में हेल्प नहीं करता है। अभिप्रेरणा अनुकरण पुरस्कार करेगा। अब बच्चे कहेंगे सर पुरस्कार क्यों नहीं कर सकता, क्यों यहाँ पर ले लिया आपने निगेटिव? अरे भाई ये बताओ, अधिगम में सहायता स्कूल के बस्ते से नहीं बेटा हो सकती है। याद रखिएगा, बच्चा कोरी स्लेट है, बच्चा कोरा कागज है। पुरस्कार, छोटे छोटे पुरस्कार देना भी एक पॉजिटिवनेस है। अब आप कहोगे कि सर तो आपने बताया था कि निगेटिव होता है पुरस्कार देना। मैंने कहा कि हद से ज्यादा कोई भी चीज अति अगर करते हो तो निगेटिव है, बच्चे को दंड देते हो तो निगेटिव है, लेकिन बच्चे को अगर सही समय पर, सही वक्त पर, सही दिशा में डांटा तो अच्छा है कभी-कभी। तो मेरी बात समझिएगा कि स्कूल का बस्ता यहां पर मारेगा, कभी भी पुरस्कार मत मार देना। कपोत का तत्व वही कप, कबूतर वाला। भाषा कौशल से संबंधित क्वेश्चन आया, एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जा रहा है। भाषा अर्जन और अधिगम से संबंधित प्रश्न आया, छंद से संबंधित छंद भी देख लीजिएगा, बहुत आसान आता है। नाक का बाल होना, प्रिय की बात करी गई दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा गया है। अलंकार से संबंधित क्वेश्चन, एक अलंकार भी पूछा रहा है, बहुत आसान आएगा, आप टेंशन मतलब देवर्षि राजर्षि महर्षि बताया था, गुण संधि होगी, इस तरीके का क्वेश्चन आया। संग्रह करने की प्रवृत्ति किस अवस्था में होती, बहुत आसान दोस्तों, मनोविज्ञान में पूछा गया। बताइए संग्रह करने की प्रवृत्ति, इतनी बार हटाए अवस्थाओं से पचास पचास क्वेश्चन कराए आपको। शिक्षा मनोविज्ञान का जनक कौन माना जाता है, कमेंट कीजिएगा फटाफट, वुडवर्थ को, स्किनर को, बर्किंघम को या थॉर्नडाइक को। शिक्षा मनोविज्ञान का जनक माना जाता है मिस्टर थॉर्नडाइक को, इसलिए ऑप्शन फोर चला जाएगा। अड़तीस देखिएगा क्या पूछा गया, औसत से प्रश्न पूछा गया मैथ में, ठीक है ना, अनुपात से मैथ में एक क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत आसान। अब आप कहोगे कि सर पेपर देने जाते हो तो आपको पता चलता है, बेटा पेपर देने जाते हैं, मैं अगर आपको ये बोलूंगा कि सर बहुत कठिन पेपर आ रहा, तो आप यकीन मानिएगा कि गलत करके आओगे। अब आप तो ये कह रहे हो कि सर वीडियो तो बना रहे हो बहुत आसान बहुत आसान, बेटा समझो चीज़ों को, कुछ बहनों का कुछ भाइयों का इस ये पेपर थोड़ा सा टफ भी जाता होगा मैथ वाला, लेकिन ये यही वहाँ पर इन्वायरमेंट या हिंदी में वो टॉप कर जाती हैं या कर जाते हैं, है ना। तो इस तरीके से किसी का कोई कोई सब्जेक्ट कमज़ोर होता है, कोई बच्चे मैथ को बहुत अच्छा कर लेते हैं, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं। प्रतिशत से संबंधित एक क्वेश्चन बहुत आसान आता है, वर्गमूल से संबंधित क्वेश्चन आ रहा है, ये क्वेश्चन हर शिफ्ट में देखने को मिल रहा है, इसलिए मैं कह रहा हूं कि आगे आने वाले जितने भी एग्जाम हैं वो बहुत सही से करने की कोशिश करिएगा। दुनिया में रबड़ का सबसे उत्पादक और सबसे निर्यातक देश कौन सा है, तो थाईलैंड है दोस्तों। यहाँ पर आंसर किसके साथ जाएगा, थ्री के साथ।
बहुपद से संबंधित क्वेश्चन आया दोस्तों, सरलीकरण करण से संबंधित एक क्वेश्चन आया, त्रिभुज से संबंधित एक क्वेश्चन आया, वर्ग के क्षेत्रफल से संबंधित क्वेश्चन आया। ये चैप्टर रट डालिएगा, तुरंत देखिएगा, थोड़ा थोड़ा देख लीजिएगा, थोड़ा थोड़ा स्टार्टिंग में, और क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ज्यादा डीप में घुसने की आवश्यकता नहीं, थोड़ा थोड़ा देखिएगा, मैं बहुत आसान बता रहा हूं, मैं टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। एक क्वेश्चन कराते हैं, पर्यावरण को संतुलन बनाए रखने के लिए वन कितने होने चाहिए? पृथ्वी पर कितने प्रकार, कितने जो है प्रतिशत वन होने चाहिए, ये आपको कमेंट करना पड़ेगा। फटाफट बताएंगे दोस्तों, बहुत सुंदर। तो यहां पर देखिए, यहां पर जो वन होने चाहिए वो होने चाहिए तैंतीस परसेंट होने चाहिए। अगला, कार्य एवं समय से संबंधित क्वेश्चन आया है, आयु से संबंधित प्रश्न आया है, घात एवं घातांक से संबंधित प्रश्न आया है। अब दोस्तों हमने मैथ तक सारी चीजें देख ली, अब जरा हम इंग्लिश के चार से पांच पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। पैसेज से एक क्वेश्चन आया है, पैसेज मतलब पैसेज से दो, जो एक से लेकर पांच तक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नाउन से एक दो क्वेश्चन पूछे गए, प्रोनाउन से एक क्वेश्चन आया, कंजंक्शन से एक क्वेश्चन आया, प्रीपोजिशन से एक से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इनको भी फरा फरा ऊपर ऊपर देख लीजिएगा, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो बताइएगा कोई दिक्कत है, कोई समस्या है? अच्छा ये बताओ कि पूरे राज्य में वन सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाए जाते हैं और कितने परसेंट पाए जाते हैं? अगर वो नंबर वन राज्य है तो उसमें कितने परसेंट वन है, ठीक है ना। बहुत बढ़िया, ये वीडियो सभी तक शेयर करो जिनका आगे एग्जाम है। उम्मीद करते हैं आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लिया होगा पीडीएफ के लिए, G U R U J I एक space W O R L D, ये GURUJI WORLD का टेलीग्राम ग्रुप है। इस तरीके का ग्रीन लोगो मिलेगा, सर्च कर लेना है। वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। मस्त रहिएगा, व्यस्त रहिएगा।